हाथ में बंदूक और न तीर तलवारों के साथ, मैं अकेला लड़ रहा हूं जंग मक्कारों के साथ। इमरान मसूद साहब का थैला इतना भारी नहीं है कि वो हाथी का बोझ उठा सके। बहन जी सिर्फ मुसलमान को इस्तेमाल करने का काम करती है। तो लड़ाई तो लड़े चंद्रशेखर आजाद साहब और मलाई चाटने का काम बहन जी करें। वो जुड़वा भाई हैं, तो अगर एक को निकाला जा रहा तो दूसरा तो उसके साथ निकलना ही था। ना तेरा है ना मेरा है, ये हिंदुस्तान सबका है। नहीं समझी गई ये बात तो नुकसान सबका है। मेरी पर्सनल इमरान मसूद साहब से कोई लड़ाई नहीं है, कोई मनमुटाव नहीं है, ना कल था ना आज है ना कभी होगा।
नमस्कार, GD News में आपका स्वागत है। बसपा से कद्दावर नेता इमरान मसूद का निष्कासन हुआ है। उनके निष्कासन को लेकर जिले की राजनीति गरमाने का काम हुआ है। तमाम तरह की चर्चाएं, तमाम तरह की प्रतिक्रियाएं आ रही है। हमारे साथ में इसी तरह की प्रतिक्रियाओं को लेकर मशहूर शायर बिलाल सहारनपुरी साथ में। बिलाल सहारनपुरी जी, आपका GD News में स्वागत है।
आपका भी साहब बहुत बहुत स्वागत है।
बिलाल साहब, जिस तरह से इमरान मसूद का निष्कासन बसपा से हुआ है, निष्कासन की अगर हम बात करें, पहली बार निष्कासन उनके राजनीतिक कैरियर में हुआ है, किस तरह से देखते हैं इसके निष्कासन को?
मैंने अभी कुछ दिन पहले कई न्यूज चैनलों पर यह बात कही थी, शायद आपसे भी मेरी बात हुई थी, और मैंने कहा था कि बसपा का एक फ्रेम है, वहां टिकट उसका होता है जिसका थैला भारी होता है। और इमरान मसूद साहब का थैला इतना भारी नहीं है कि वो हाथी का बोझ उठा सके। और मेरी बात सच साबित हुई और नतीजा आपके सामने है। उन्हें किताबें दी गई, वो उन किताबों को पूरी नहीं कर पाए। किताबों का मतलब आप समझते हैं बहुजन समाज पार्टी के अंदर। और इमरान मसूद साहब नहीं बल्कि कई परिवार उसकी भेंट चढ़े। सहारनपुर के बहुत सारे ऐसे परिवार हैं जो बहन जी की किताबों के भेंट चढ़ चुके। मैं नाम लूंगा तो फहरिस्त बहुत लंबी है। यहां सिर्फ उसका टिकट होता है, कोई कितना ही मेहनती हो, कोई कितना ही जमीन पर हो, उससे कोई मतलब नहीं है कि वो कितना उसका थैला भारी है, कितना वो हाथी को चारा डाल सकता है, वो उसी पर टिकट होता है। और इमरान मसूद साहब का भी जो निष्कासन हुआ है बसपा से, वो इसीलिए हुआ है कि जो हाथी ने की वो भूख थी वो उसे पूरी नहीं कर पाए।
खुद इमरान मसूद जो अटैची वाली पार्टी बता रहे थे बसपा में आने से पहले, उस तरह के बयान उनके खूब बयान चले हैं। लेकिन अगर हम बात करें जब उनका निष्कासन हो जाता है तो पाँच करोड़ की बात भी वो स्वीकार करते हैं, किस तरह से देखते हैं पाँच करोड़ वाली बात को जो है?
देखें
इमरान मसूद इमरान मसूद क्या जीवन में पहली भूल कर किया उन्होंने, किस तरह की पार्टी में आए हैं?
नहीं, यहां मैं इमरान मसूद साहब की नहीं बल्कि जितने मुस्लिम नेता हैं, आप उत्तर प्रदेश का इतिहास उठाइए, आप यहीं से शुरू हुई है।
मरहूम रशीद मसूद साहब वो बी एस पी में गए, मरहूम मुनव्वर हसन साहब वो बी एस पी में गए, हमारे यहाँ से सांसद हुए बसपा से मरहूम मंसूर अली खान साहब, कादिर राणा साहब, आपके आप थोड़ा सा आगे जाइए तो याकूब कुरैशी साहब, शाहिद अखलाक साहब, अतीक मरहूम अतीक साहब, उसके बाद मुख्तार अंसारी साहब, एक लंबी मुस्लिम नेताओं की फहरिस्त है, बर्क साहब, कि जो बहुजन समाज पार्टी के अंदर गए और जितने चाव से वो गए फिर उतनी ही बिल्कुल अपने आप को ठगा महसूस करते हुए उस पार्टी से वापस आए। कोई मुसलमान नेता ऐसा नहीं है एक आध को छोड़ करके जो बसपा में ना गया हो और उसके बाद बसपा से बाहर ना आया हो, क्योंकि बहन जी सिर्फ मुसलमान को इस्तेमाल करने का काम करती है। बहन जी Bahujan Samaj party B team है भारतीय जनता पार्टी की, चाहे वो तीन सौ सत्तर का मामला रहा हो, चाहे तीन तलाक का मामला रहा हो, या आज भी आप देख लीजिए जितने भी बिल आ रहे हैं सबका सपोर्ट कौन कर रहा है भाई? चलो लोकसभा में भी छोड़िए, राज्यसभा में देख लीजिए आप, बहन जी उनके सपोर्ट में खड़ी हो रही है। तो मोदी का पूरा सपोर्ट करने का काम, योगी का पूरा सपोर्ट करने का काम बहुजन समाज पार्टी ने किया है। जमीन पर एक लड़ाई बता दीजिए कोई इन्होंने लड़ी हो, कोई लड़ाई नहीं कर रही, और इसीलिए दलित वोट आज उनसे छिटकता जा रहा है। एक विधायक है सिंगल, एक सिंगल विधायक है उनका, इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। और वो विधायक भी अपनी अपने बेस पर जीता हुआ विधायक है, उसे आप निर्दलीय मान लीजिए। आज इतना ग्राफ डाउन हो गया है। और वो पिछली बार जो ये उनके जो एम पी जीते थे कुछ, ये इसलिए जीते थे उनके एम पी कि उनका गठबंधन था, समाजवादी पार्टी का वोट उनके साथ था, लोकदल का वोट उनके साथ था, तो इसलिए उनके ये एम पी जीते थे। इस बार अगर वो आज भी उनका बयान आया कि मैं अलग लड़ूंगी, अलग किस लिए लड़ रही हूं? अलग इसीलिए लड़ रही हैं कि वो नहीं चाहती कि केंद्र की सरकार जाए, मोदी जी कुर्सी से उतरे, क्योंकि मोदी का और उनका अपना आपस में एक रिश्ता है, बहन भाई का रिश्ता। वो नहीं चाहती कि उनका भाई नीचे उतरे। तो इसलिए मैं बात कह रहा हूं, आज अगर दलितों की लड़ाई कोई ईमानदारी के साथ लड़ रहा है तो चंद्रशेखर आजाद जी हैं। कहीं भी हो पूरे देश के अंदर, कौन जा रहा है? चंद्रशेखर आजाद जी जा रहे हैं। अपनी जान का बलिदान देने के लिए वो आदमी तैयार है। अभी सहारनपुर में उन पर हमला हुआ, आप राजस्थान में देख लीजिए, आप मध्य प्रदेश में देख लीजिए, उत्तर प्रदेश में देख लीजिए, हरियाणा में देख लीजिए, सब जगह आपको लड़ाई लड़ते हुए चंद्रशेखर आजाद साहब मिलेंगे। तो लड़ाई तो लड़े चंद्रशेखर आजाद साहब और मलाई चाटने का काम बहन जी करें। बहन जी को बढ़ावा देने का अगर कोई काम कर रहा है तो वो सिर्फ भारतीय जनता पार्टी कर रही है।
अगर हम बात करें इमरान मसूद के निष्कासन के कुछ समय बाद उनके भाई का भी निष्कासन निष्कासन हुआ है, gangoh से पूर्व चेयरमैन है, उन्होंने निष्कासन के बाद में जो बयान दिया है, उन्होंने कहा कि बेगुनाह की हत्या हुई है, उस बयान को कैसे देखते हैं आप?
नहीं, उन्होंने अपने जो बयान दिया है noman masood साहब ने, वो ठीक ही दिया होगा, क्योंकि वो जुड़वा भाई हैं, तो अगर एक को निकाला जा रहा तो दूसरा तो उसके साथ निकलना ही था।
और ये बात तो खुद सोचनी चाहिए थी, क्योंकि सबको पता है कि बहुजन समाज पार्टी में वो आदमी रहता है जो उनकी पैसे की चारे की पूर्ति कर सके। इन्हें पहले ही नहीं जाना चाहिए था। और मैं तो अब भी उनसे आह्वान करता हूं इस बात का कि इंडिया गठबंधन बन रहा है, बड़ा गठबंधन है, उसके अंदर राहुल गांधी जी हैं, उसके अंदर अखिलेश यादव जी हैं, उसके अंदर जयंत चौधरी साहब हैं, उसके अंदर चंद्रशेखर आजाद जी हैं। ये लोग लड़ाई को लड़ रहे हैं, जमीन पर लड़ रहे हैं। इसमें इस वक्त सबको आहुति देनी चाहिए, सबको साथ आना चाहिए। ये मौका एम पी बनाने का नहीं है कि कौन बने कौन ना बने। हमें हर उस आदमी का साथ देना चाहिए जो भारतीय जनता पार्टी को हरा रहा हो।
इमरान मसूद का कहना है कि आहुति तो मैं दे चुका समाजवादी पार्टी में जाके, अभी दूसरी आप आहुति दिलवाना चाहते हैं इंडिया में भेज के, चुनाव नहीं लड़ा जाएगा तो राजनीतिक कह रहे हो, कैसे, कैसे देखते हैं फिर आप लोग?
नहीं, यहां सवाल इमरान मसूद साहब का है, किसी और का नहीं है।
नहीं, व्यक्तिगत राजनीति पे आदमी जीता है।
नहीं, मैं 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 कुछ मैं बड़ी बात कर रहा हूं। इस वक्त देश में नफरत का माहौल है। आप देखिए मणिपुर में क्या हुआ, पूरा मणिपुर आज भी जल रहा है। आप देखिए मेवात के अंदर क्या हुआ, आप देखिए दलितों पर किस तरह जुल्म हो रहा है, एन आर सी में क्या हुआ, सी ए ए में क्या हुआ। इन हालात में इस वक्त अपनी अपना छोड़ करके देश का छोड़ना चाहिए। मैं कह रहा हूं ये चुनाव देश बचाने का चुनाव है। ये चुनाव अगर एन डी ए हारेगा, अगर भारतीय जनता पार्टी हारेगी तो देश बचेगा। ये देश बचाने का चुनाव है, ये इंडिया को जिताने का चुनाव है भैया। इसमें आप तेरा और मेरा हो ही नहीं सकता, ना तेरा है ना मेरा है, ये हिंदुस्तान सबका है। नहीं समझी गई ये बात तो नुकसान सबका है। जो इसमें मिल गई नदियां वो दिखलाई नहीं देती, महासागर बनाने में मगर एहसान सबका है। तो भैया इसमें कोई भी हो, इसमें सबको साथ आना चाहिए। ये वक्त भारतीय जनता पार्टी को हराने का है और उसमें टिकट किसी का भी हो जाए, हमें सबको साथ लग करके एक साथ होना पड़ेगा, देश को बचाना पड़ेगा।
इमरान मसूद के लिए आप खुली सलाह दे रहे हैं, बड़ी बात कर रहे हैं कि यह इंडिया गठबंधन के साथ है, लेकिन अगर मैं व्यक्तिगत सवाल करूं आपसे, जो है बहुत नज़दीक रही है बिलाल साहब आपके जो इमरान मसूद साहब से, जो है कारण क्या रहा है, कारण क्या रहा है, वो दोस्ताना वो सब चीज़ें कैसे बिछड़े हैं आप लोग, वजह क्या रही, थोड़ा बताइए आप।
देखिए, मैं इमरान मसूद साहब से नहीं, मैं देश के हर नागरिक से इस बात का आग्रह करना चाहता हूं, हाथ जोड़कर आग्रह करना चाहता हूं कि ये दुनिया नफरतों की आखिरी स्टेज पर है, इलाज इसका मोहब्बत के सिवा कुछ भी नहीं है। मैं हर उस आदमी के हाथ जोड़ने के लिए तैयार हूं जो इसमें इस जंग में हमारा साथ देने के लिए तैयार है।
बिलाल साहब की मोहब्बत इमरान मसूद के लिए आखिर कहाँ गई, उनके लिए मोहब्बत क्यों नहीं है?
देखिए,
बात यह है कि बहुत अच्छा दोस्ताना व्यवहार है ये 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 बिलाल साहब जी, वो बताइए आप।
हाँ मैं बता रहा हूं, वो उस वक्त कांग्रेस में थे, पिछले दो हज़ार बाईस का जब चुनाव हुआ तब तक वो समाजवादी पार्टी में नहीं आए थे। वो खुद भी कह रहे थे कि अखिलेश जी रोक सकते हैं रथ को, तो हम योगी जी को रोकने के लिए समाजवादी पार्टी में मैं साथ गया। उसके बाद वो भी समाजवादी में आ गए, उसके बाद फिर वो समाजवादी छोड़ करके बहुजन समाज पार्टी में चले गए। तो ये विचारधारा की लड़ाई है। मेरी पर्सनल इमरान मसूद साहब से कोई लड़ाई नहीं है, कोई मनमुटाव नहीं है, ना कल था ना आज है ना कभी होगा।
हमारे दल की लड़ाई है, दिल की लड़ाई किसी से है ही नहीं, उनसे नहीं, मेरी किसी से भी लड़ाई नहीं है। ये सिर्फ विचारधारा की बात है। आप एक विचारधारा में काम कीजिए और विचारधारा समान विचारधारी विचारधारा वाली पार्टियों में हमें काम करना पड़ेगा, एक साथ आना पड़ेगा। हमें अपने को अपने जितने हमारे इख्तलाफ हैं उन्हें भूलना पड़ेगा। हाथ में बंदूक और न तीर तलवारों के साथ, हाथ में बंदूक और न तीर तलवारों के साथ, मैं अकेला लड़ रहा हूं जंग मक्कारों के साथ। करते हैं तकरीर जलसों में वफादारी पे वो, जिंदगी गुजरी है सारी जिनकी गद्दारों के साथ। तो भैया हमें देखना पड़ेगा कि जंग आजादी में अंग्रेजों का साथ कौन लोग दे रहे थे, आज वो इस देश पर विराजमान हो गए, आज कुर्सियां उन, उन, उन पर चली गई। अगर हमें इस देश को बचाना है, हमें गांधी की विचारधारा को आगे बढ़ाना है, हमें लोहिया की विचारधारा को आगे बढ़ाना है, हमें अंबेडकर साहब की, बाबा साहब की विचारधारा को आगे बढ़ाना है, तो भैया हमें राहुल गांधी का साथ देना पड़ेगा, हमें चंद्रशेखर आजाद जी का साथ देना पड़ेगा, हमें अखिलेश यादव जी का साथ देना पड़ेगा, हमें जयंत चौधरी का साहब का साथ देना पड़ेगा, हमें सबको साथ इस लड़ाई में आना पड़ेगा।
समाजवादी पार्टी के एक बड़े नेता का बयान आया आज कि ये परिवार, काज़ी परिवार, मसूद परिवार मुस्लिम लीग का हिस्सा रहा है, कैसे देखते हैं आप उस बयान को? जो है
अब देखियो, गलतियां बाबर की थी, बब्बन का घर फिर क्यों जले। देखिए जो इतिहास में हो चुका, अब वो कब की बात कुरेद रहे हैं अपना फायदे के लिए। अगर कोई इस तरह की बात करा, मैंने हालांकि कोई इस तरह का बयान अभी सुना नहीं, अगर इस तरह का बयान आया है तो वो उन्होंने किस उसमें बयान दिया है, उनका अपना पर्सनल बयान हो सकता है। इस तरह के जाती बयान से हमें बचना चाहिए। ये वक्त आपस में लड़ने का नहीं है, मैं फिर ये कह रहा हूं, ये वक्त हमें आपस में लड़ने का नहीं है, ये वक्त भारतीय जनता पार्टी से लड़ने का है। जो भी इस तरह की बात कर रहा है वो गलत कर रहा है। वो दे मैं कह रहा हूं, इस वक्त आपस के सारे इख्तलाफ को भूलकर, कितना भी बड़ा कोई दुश्मन हो उसे भुला करके, ये वक्त संविधान बचाने का है, ये वक्त देश बचाने का है। संविधान बचेगा तो देश बचेगा, देश बचेगा तो हम सब बचेंगे।
इमरान मसूद के निष्कासन के बाद बसपा की स्थिति क्या रहेगी, कैसे देखते हैं, कद्दावर नेता है इमरान मसूद, जनपद में बसपा की स्थिति को कैसे देखते हैं आप?
देखिए मैं फिर कह रहा हूं कि ये चुनाव जो अब होने वाला चुनाव है, वो चुनाव इंडिया बनाम एन डी ए होगा, इसमें कोई इसके अलावा नहीं आएगा। जो इंडिया में आएगा वो साथ चलेगा। जनता तय कर चुकी है कि हमें भारतीय जनता पार्टी को हराना है, और ये चुनाव बेरोजगारी के मुद्दे पर होगा, ये चुनाव मोहब्बत के मुद्दे पर होगा, नफरतों को हमें भगाना है, ये चुनाव रोजगार पर होगा। इसलिए और सब मुद्दे एक तरफ रह जाएंगे, ये चुनाव आमने सामने का चुनाव।
नहीं, अगर मैं बात करूं इमरान मसूद साहब के बीच में आने के बाद, बसपा में आने के बाद जो पार्टी उफान पर आ रहे थे, अब वो निष्कासन हो चुका है। जनपद में बसपा किस जी
बसपा, मैं कह रहा हूं, बसपा कोई दल नहीं है, बसपा कोई दल नहीं है। बसपा तो पैसे लेने वालों का एक गिरोह है, गब्बर टैक्स है। अब गब्बर टैक्स कितना कोई वसूल करेगा, कितना कोई देगा, ये अलग बात है। जो लोग गब्बर टैक्स को अदा करेंगे वो नुकसान में रहेंगे।
बचना चाहिए, आपका कहना यह है।
बिल्कुल, अगर ईमानदारी की कमाई है तो बचना चाहिए भाई। हम, मैं कह रहा हूं, व्यापारी थोड़े ना राजनीति करेंगे।
यार जो लोग, वो कोई भी हो यार, हम लोग सड़कों पर मेहनत करने वाले लोग हैं, हम दिन रात सड़कों पर मेहनत कर रहे हैं, लोगों के काम कराते हैं, तो हम राजनीति करेंगे या वो लोग काम में राजनीति करेंगे जो व्यापारी हैं? कोई भी पार्टी हो, व्यापारी को क्या मतलब राजनीति करने का कि आप पैसे दिए और आप टिकट ले आए। हम मैं चाहता हूं कि जनता को सिर्फ नेता को चुनना चाहिए, और मैं इसलिए फिर कह रहा हूं कि ये लड़ाई बड़ी लड़ाई है, इसमें आपस के इख्तिलाफ भूलने पड़ेंगे, हमें इंडिया गठबंधन को मजबूत करना पड़ेगा।
निष्कासन हुआ है, लोकसभा चुनाव भी नजदीक में है, दस तारीख में इमरान मसूद साहब ने एक बड़ी कार्यकर्ताओं की मीटिंग बुला रहे हैं, किस तरह का फैसला उनको लेना चाहिए इस समय में लोकसभा चुनाव को देखते हुए?
नहीं, मैं तो उनसे भी आपसे भी ये दरखास्त कर रहा हूं, क्योंकि आप एज अ पत्रकार आपकी भी अपनी जिम्मेदारी है। यह संविधान और देश बचाने का मामला है, आप भी गलत खबरें ना चलाएं, आप भी ऐसे खबरें चलाएं जिससे मोहब्बत फैले और संविधान बचाने का काम।
GD News हमेशा इन चीजों से बचता है।
हाँ, तो मीडिया भी एक स्थायी विपक्ष है। मैं शायर हूं, जो कलमकार होते हैं वो भी स्थायी विपक्ष होते हैं, इसलिए मैंने शेर अभी पढ़ा, हाथ में बंदूक और न तीर तलवारों के साथ, मैं कलम से लड़ रहा हूं जंग मक्कारों के साथ। तो हमें हमें कलम से लड़नी है। आपको ये जो आपकी आईडी है, जो माइक है, इससे लड़ाई लड़नी है। हमें सबको आहुति देनी है, हमें इस बेरोजगारी को खत्म करना है, इस नफरत को खत्म करना है, तो इसलिए सबको इसमें आना चाहिए।
बहुत नजदीक है आपकी जो है, अभी एक पोस्टर वायरल हो रहा है विधायक जी को लेकर, लापता विधायक, क्या कहना चाहेंगे उस चीज पोस्टर को लेकर आप?
ये कुछ मानसिक रोगी हैं हमारे यहाँ, ये उनका काम है मानसिक रोगियों का। विधायक जी कल भी यही थे, विधायक जी आज भी यही थे। जिस दिन घटना हुई बहुत दर्दनाक घटना थी, उस दिन वो इत्तेफाक से बाहर थे। जब आए लगातार उनके परिवार के संपर्क में रहे, आते ही सबसे पहले परिवार के पहुंचे उनके घर, उस दर्द को साझा किया, जो मदद करनी थी वो मदद की। हम ये नहीं करते कि हम दिखावा करें। उन्होंने अभी हजारों लड़कियों की शादी कराई होगी, लेकिन कोई दिखावा नहीं किया। हम दिखावा करने वाले लोग नहीं हैं, हम तो काम करने वाले लोग हैं। तो आशु मलिक साहब विधानसभा में है, काम कर रहे हैं, दिखावा नहीं कर रहे हैं। कुछ लोग मानसिक रोगी है, उनका वो आगरे में बहुत बड़ा अस्पताल है, उनका जल्दी वहां इलाज भी,
नहीं, मानसिक रोगी है, राजनीतिक साजिश करता है, ये बताइए आप।
वो दोनों चीजें हैं। अरे ये तो अब विधायक जी हमारे आशु मलिक साहब, आप राहुल गांधी जी पर चले जाइए, दस साल उनके उसमें रही है, मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री रहे हैं, वो चाहते थे कि प्रधानमंत्री बन जाते, उन्हें कोई लोभ और लालच नहीं था, लेकिन उन्हें क्या करा, उन्होंने मीडिया ने इस तरह के मानसिक रोगियों ने पप्पू बना दिया। अखिलेश यादव जी सबसे कामयाब मुख्यमंत्री, उनके आखिरी तीस जो तीन साल हैं वो विकास की गाथा लिखने वाले हैं। डायल हंड्रेड उसमें चला, दस नब्बे उसके अंदर चली, पेंशन दी, लैपटॉप दिया, सब कुछ दिया, आज वो सब खत्म हो गया। लेकिन उन्होंने क्या लिखा, उन्हें टोटी चोर बना दिया।
लालू यादव जी को चारे वाला कर दिया, अरविंद केजरीवाल, कौन ऐसा नेता है कि जिसके खिलाफ पोस्टरबाजी नहीं होती? तो आशु मलिक साहब भी नेता है, तो उनके खिलाफ इस तरह के, इस पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है। ये सब मानसिक रोगियों का काम है, उनका इलाज जल्दी हो जाएगा।
देश बचाने का समय है, संविधान बचाने का समय है, दलों के नहीं दिलों को जोड़ने की बात कर रहे हैं। ये थे हमारे साथ में बिलाल सहारनपुरी जी।
GD News की सभी वीडियोस देखने के लिए यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीजिए GD News channel को और फेसबुक पर वीडियोस देखने के लिए GD News channel को लाइक और फॉलो करें। धन्यवाद।